है वरीवन मैं मैं पांडे आप लोग का अपने यूटूब चैनल के से टैली स्पेसिलिस्ट में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत और अविरंदन करता हूं आज मैं आप लोग की समक्ष अपनी नेक्ष्ट क्लास ले करके आया हूं जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि मेरा क करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और यदि आप चैनल को देख रहे हैं बिना सब्सक्राइब के तो सब्सक्राइब जरूर कर लें वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें अपने फ्रेंस के पास सेर करें और सबसे पहले ऒजोका नॉटीफिक्शन प्राप्त करने के लिए वेल आइकन आप जरूर प्रस करने तो चलिए देखते हैं then इजली क्लास में मैंने थ्धोडा बहुत इसके बारे में बताया था आपको बटा आज मैं Turgeon को पढ़ाने से पहले Bl掰掰 के बारे में आपको बतादेना चाहता हूं आप देखें customer में first say ए color one and color two color one and color two का क्या मतलब है color one को बोलते है foreground color and color two को बोलते है background यहाँ देखें आप लिख करके आभी रहा है फूर ग्राउंड ग्राउंड पर यहाँ जो आपका कलर बॉक्स आपके सामने जो मुस्ट युजुबल colors हैं वो आपके available हैं यहां से हम color का चुनाव कर सकते हैं यदि हमें first color change करना है तो selection हम first color पर रखेंगे और किसी भी color पर हम click करेंगे तो color directly change हो जाएगा अगर हम second color पर selection रखते हैं color number two पर रखते हैं और हम किसी पर click करते हैं तो color change हो जाएगा बट यह effective कब होगा उसके बारे में मैं आप लोगों को बता देता हूं जब हमारा color one foreground color जो है selected है तो हम कोई भी टूल लेकर के work करेंगे यह जैसे मैंने आप pencil को select कर लिया यदि मैं यहाँ पर काम कर रहा हूं आप देखें मैं एक line ड्रा कर रहा हूं यह कर्ब ड्रा कर रहा हूं green color में जो हमारा foreground color है color number one means जो paper होता है आपका जिस पर हमें drawing करना होता है जिस पर हमें image बनानी होती है तो जो paper color होता है वो background color होता है और उसके उसके उपर हमने एक उसके उपर मैंने एक लाइन ड्रॉ किया है या कर्वी लाइन ड्रॉ किया है मैंने पैंसल के माध्यम से मैं ड्रॉ कर रहा हूं आप देख पा रहे हैं यह क्या है यह फोर ग्राउंड कलर है अगर हम सेलेक्शन फर्स्ट कलर पर रखे हुए हैं और किसी भ हम इसको select करते हैं कोई भी दूसरा color इसके लिए color number 2 के लिए तो आप देखें वो effective नहीं हो रहा या हम कुछ भी लिख रहे हैं तो हमारा जो foreground color number 1 है वही so कर रहा है means ये कप so करेगा जब हम इस page को delete करेंगे जो हमारे सामने picture file दिख रही है एक paper है इस paper के नीचे का background अब क्या हो गया है yellow हो गया है जो हमने यहां से चुनाव कर लिया है वो background color है जो ये layer है इसको आप यहां से select all कर लें control लिकर के select all करते हैं और हम delete कर देते हैं जब हम delete कर देंगे तो जो selection होगा आपके color 2 का वही color यहां पर show करेगा और आप देख पा रहे हैं इस पर भी आपका foreground color वही जो आपने red color ले रखा है वो red color इस पर pencil के माध्यम से हम draw कर ले रहे हैं means जिस color में हमारी picture file होती है वह background होता है और उसके उपर हमें कोई भी tool के माध्यम से या shapes के माध्यम से या brush के माध्यम से हम कुछ भी draw करते हैं वह आपका foreground color में draw होता है कभी कभी क्या होता है कि हमारा background और foreground दोनों ही yellow हमने अगर चुल लिया है तो हम foreground और background में कुछ भी करते हैं पता नहीं चलता बट हमारी जो हमारे द्वारा draw किया गया image होगा या draw किया गया कोई भी shape होगा या line होगी वो draw होगी बट वो दिखेगा नहीं because दोनों same color हो जात करेंगे तो आपको कुछ नहीं पता चलेगा इसलिए हमेशा जो आपका color number one होगा और color number two होगा different होगे दोनों तभी आप कर पाएंगे work को तभी उसको अच्छे तरीके से आप use कर पाएंगे इसलिए दो color यहां दिये गए हैं तो एक होगे आपका foreground color एक होगे आपका background color background color म लेते हैं तो हमारा फिर से जो picture file है वो white में आ जाएगा और हमारा जो foreground color होगा वो मैंने यहां पर maroon ले लिया है तो maroon आ रहा है I hope यह आपको समझ में आया होगा इसमें बगल में देख पा रहे हैं आप edit colors means यह जो आपका color box है यह जिस से ज्यादा color की हमें जरूरत है तो ह हम edit color के माद्यम से हम यहां edit color पर click करेंगे तो हमारे पास एक dialogue आ जाएगा edit color का जहां से हम color को चुन सकते हैं यह आपका जो selector है color selector हम कहीं भी रख दें और यह आप ट्रिंगल आप देख पा रहे हैं इससे हम dark और light कर सकते हैं pointer के माद्यम से मैं आपको दिखा रहा हूं य आपका light and dark बन रहा है color वो यहां पर 100 होगा हम यही से जान पाएंगे हमने क्या selection लिया या कितना dark या कितना light color हमें चाहिए होगा यहां आप देख पा रहे हम dark and light कर सकते हैं अगर हम इतना करना चाते हैं और इसको हम इसमें add करना चाते हैं तो हम क्या करेंगे यहां पर add to custom color आप देखेंगे यहां custom color add हो गया और जब अभी हम यहां ok करेंगे तो यह custom color यहां पर add हो करके आजाएगा आप देखें ok करते हैं तो इस तरह से हम एक नया color बना सकते हैं तो यह है color box का use अगर हमारे यहां से color हम use करते हैं इस से ज्यादा color की जरुत है तो edit colors के माध्यम स हम और color ला सकते हैं I hope आपको यह color box समझ में आ गया होगा हम चलते हैं tools tab में और एक एक tools को समझते हैं उनका work हम कैसे करते हैं उसको हम use कैसे करते हैं carefully आप लोग देखेंगे फिर आपको किसी और class की जरुत नहीं होगी यह आप इसको अच्छे से देख लेते हैं तो first of all हम pencil को select करते हैं यहां से और pencil को use करने के लिए आप देखें जैसे ही मैंने pencil को select किया है यहां पर आपका size highlight हो गया है इसका shortcut आप देख पा रहा है size को बढ़ाने के लिए control plus plus आप प्रेस करेंगे और size को कम करने के लिए control plus minus ठीक है ना तो यहां से अपनी pencil का size आप बढ़ा सकते है size को कम कर सकते हैं ज्यादा कर सकते हैं 4 pixels इसमें maximum है इसको ले लिए आपने आप एक मोटी line draw कर सकते हैं मतलब एक ठीक line आप draw कर पाएंगे या curve draw कर पाएंगे या कुछ भी लिखना चाते है pencil से जो भी कुछ आप drawing बनाना चाते हैं उसको आप use कर सकते हैं आप देख पा रहे हैं pencil आप जितना आप चलाओगे आपका command हो जाएगा आपके mouse पर और आप अच्छे तरीके से कोई भी drawing या कोई भी कोई भी line या कुछ भी लिख सकते हैं कुछ भी draw कर सकते हैं इसको हम delete कर लेते हैं अब हम अगला tool देखते हैं अगला है fill with color fill with color का क्या use होता है अगर हम fill with color को उठाते हैं तो हम कोई भी color fill कर सकते हैं means जहां selection हमारा foreground पर होगा वो color हम direct fill कर सकते हैं हम undo कर लेंगे control के साथ z press करते हैं तो undo हो जाता है आप ध्यान देंगे हम एक save बना ले रहे हैं या से और भी कोई एकाथ save हम और बना ले रहे हैं हम एक दो save यहां से create कर लेते हैं फिर मैं आपको दिखाता हूँ fill color का फायदा क्या होता है fill color आपने लिया और आपने कोई भी color यहां से बदल दिया change कर लिया और इस पर जाकर के आपने click कर दिया वो fill हो गया मान लेते हैं अगर हमने background color में कोई भी color चुना और उसको हमें आप fill करना है तो हम mouse की right button को press क कर सकते हैं means अगर background color को fill करना है तो हम right button को click करेंगे mouse के और अगर हमे foreground color को fill करना है तो हम left click करेंगे mouse का जो हमें color fill करना है इस तरीके से हम कोई भी color foreground का change कर लेंगे foreground का कोई भी color change करेंगे इस तरह से हम fill कर पाएंगे left click करके अगर हमें background color यूज करना है तो हम right click कर देंगे background color fill हो करके आ जाएगा means fill with color tool का use हम left click shape foreground color को fill करने के लिए करते हैं और right click करके हम background को fill करने का work करते हैं कोई भी shape हमने ले रखा है उसमें हम color को fill कर सकते हैं अगला आप देखेंगे text अभी मैं text को जैसे ही चुनूंगा यहां से text को हम यहां पर जहां भी लिखना चाहते हैं text एक तो आप pencil से भी लिख सकते हैं और direct आप keyword की मदद से text को लिख सकते हैं जैसे हमने text का एक criteria लिया तुरण text का एक menu open हुआ और उससे related ribbon में उसके options आ गए means हम यहां से कुछ भी लिख सकते हैं जो color आपका select है हमने कीरती को लिख लिया इस color से अगर हम यहां से color change करते हैं तो आगे हमको लिखना है हम अलग-अलग color में इसको लिख सकते हैं यहां तक कि हम एक एक character को अलग-अलग color में लिख सकते हैं इस तरह से हम लिखने का work कर सकते हैं अगर आप देखें यहां से हमें font को change करना हमने text को select कर लिया और कोई भी font हम यहां से use कर सकते हैं font का size बढ़ा सकते हैं, font को हम यहां से bold कर सकते हैं, italic कर सकते हैं, italic हो जाएगा, italic हटा दिया, underline दे सकते हैं, हटा सकते हैं, जो जिस color में होगा उसमें उसी color का underline लग जाएगा और यहां से हम चाहें तो stick through line बीच में cut line देना चाहते हैं तो हम एक style इसको provide कर सकते हैं नहीं करना चाहते हैं तो खोई नहीं इसमें आप देखें दो option है एक opaque है और एक transparent है दोनों का अलग-अलग युज है जैसे हमने इसको select कर लिया हमने यहां इसको select किया text को और text को यहां पर उठा करके हम किसी भी shape पर ले जाकर के रख रहे हैं हम इसको उठाएंगे और यहां पर ले जाकर के रखेंगे आप देख रहे हैं color आ रहा है और color में हम जाएं यहां पर transparent selection कर दें तो आप देख पा रहे हैं जो background color है वो हट गया means जो हमने अभी उठाया तो यह जो background color है आपका वो text के साथ उठकर के आ गया चुकि जितना criteria हम select किया उसको हम उठाएंगे तो उतना कट जाता है तो उसके साथ background आया था और हमने transparent यहां जाकर के कर दिया transparent मतलब होता है पारदरसी तो पारदरस्ता आ गई मतलब नीचे का background आप directly देख पा रहे हैं इसके साथ जो भी आपका background है अब आपको क्यों text आपका दिख रहा है आप उसके साथ जो background था वो नहीं दिख रहा है यह transparent style है यही work हम इसके साथ करते हैं अंडू कर लेंगे हम यही work हम जब हम text लेते हैं और text को हम यहाँ पर लिखना चाहते हैं इसको हम draw कर देते हैं और हम लिखते हैं हमने text लिखा text लिखते टाइम पर आप देखें एक है opaque और एक है transparent अगर हम opaque कर लेंगे तो background उठकर के आएगा और transparent कर देंगे तो background उठ करके नहीं आएगा means यह हम तुरंद कर सकते हैं वहां के लिए भी कर सकते हैं या direct हम किसी shape पर लिखना चाहें तो हम उस shape पर लिख सकते हैं आप देख रहे हैं transparent कर दिया हमने तो आपका पीछे का जो background है या जो shape हो दिख रहा है अगर हम opaque लगा देते हैं तो जो background आपका color to select है वो दिखने लगेगा I hope आपको opaque and transparent समझ में आ गया होगा अब हम चलते हैं back अब हम देख लेते हैं अगला option है eraser eraser का basic work है बचपन से बच्चे इसका use करते है eraser मिटाता है, erase करता है eraser की size को बढ़ा करना है तो हम यहां से size को बढ़ा कर सकते हैं eraser को यहां से बढ़ा कर लिया, shortcut उसका भी control प्लस होता है eraser से हम कुछ भी मिटा सकते हैं, जैसे हमने कोई text लिखा है उसको भी हम मिटा सकते हैं means जो आपके picture file पर कोई भी art किया गया है, कुछ भी drawing की गई है, कुछ भी बनाया गया है उसको हम eraser के माध्यम से मिटा सकते हैं, erase कर सकते हैं undo कर देंगे अगला tool है आपका color picker, color को उठाने का काम करता है, dropper है यहां से जैसे हमारा selection अभी foreground में आप देख पा रहे हैं, blue color है आपका, तो हम यहां से अगर picker से उठाएंगे, तो direct color change हो जाएगा हमें color box पर जाने की, जरूत ने देखे मैंने color red पर click किया तो color आ गया इसकी मदद से हम कहीं भी color को डाल सकते, देखे red color मैंने यहां डाल दिया या हम अलग जगे पर इस पर red color डालना चाते हैं, red color इसके outline पर मैंने डाल दिया हम क्या करते हैं, picker को लेते हैं, और हम यहां से यह color को उठाते हैं, आप देख पा रहे हैं, foreground में यह color का selection हो गया means अगर हमारा foreground पर selection होगा, तो foreground color change हो जाएगा, अगर background को select करके रखेंगे, मतलब color 2 को select करके रखेंगे, तो picker से color उठाने पर वो change हो जाएगा इस तरह से हम कोई भी color यहां पर, fill with color के माद्यम से उसको हम color को भर सकते हैं, और color picker के माद्यम से color को हम उठा सकते हैं अगला option है आपका magnifier, magnifier से हम इसको zoom करके देख सकते हैं, जो भी हमने लिखा है बनाया है, इस तरह से हम zooming को बढ़ा सकते हैं, zooming को बढ़ाते जाएंगे, आप देखें, view में एक option है, zoom, यहां से zooming को बढ़ाने का तरीक आपको बताया गया, direct हम zoom को बढ़ा भी सकते हैं, और आप देख रहे हैं, यहां पर नीचे slider भी है, जो maximum zoom है, 800 है, और minimum zoom आप देख पा रहे हैं, 12.50, यह minimum zoom है, यहां से हम 100% करेंगे, तो आपके सामने आपका picture file show कर जाएगा, अभी मैं आपको view बाद में बताऊंगा, अभी मैं magnifier को ले रहा हूं, और magnifier को हम यहां पर ला करक हैं, तो इसको हम बढ़ा करके देख सकते हैं, क्लिक करते जाएंगे, अगर यहां हम right क्लिक करते जाएंगे, तो छोटा होता जाएगा, अगर हम left क्लिक करते जाएंगे mouse का, तो यह बढ़ता जाएगा, तो इस तरह से हम magnifier का इस्तमाल कर सकते हैं, magnifier का use हम करके, जैसे यहा देखना चाहते हैं क्या क्या erase हुआ है तो उसको हम यहां से देख सकते हैं या हमने कोई भी image या कोई भी drawing बनाई हुई है उसमें कहीं cut लगा है तो वो जैसे अभी हम देखे pencil से कुछ भी बनाते हैं pencil से हम बना रहे हैं अगर थोड़ा सा भी यह छोड़ दिया भीच में थोड़ा सा gap अगर हम इसमें डाल देते हैं gap दे देते हैं और इसमें यदि हम कोई भी color डालते हैं तो color पूरे में fill हो जाएगा means cut है यह cut हमने बड़ा करा हुआ है तो दिख राय में अगर हम यहां से जाएं और इसका minus कर दें यहां से zoom कम कर दें तो सायद हमें cut ना पता चले तो उसके लिए हम क्या करते हैं यहां से इसको zoom कर लेते हैं और हमें पता चल जाता है कि इसमें cut लगा हुआ है और उस cut को complete करना चाहते हैं तो हम यहां से color लेते हैं और उस cut को हम यहां से pencil के माध्यम से भर देते हैं फिर हम यहां से fill with color को लेते हैं और color को change करते हैं और यहां डाल देते हैं तो color भर के आ जाता है means color फिर नहीं फैलता है तो इस तरह से हम magnifier का इस्तमाल कर लेते हैं अगला हम देखते हैं brush अब आप देख पा रहे हैं brush जो है वो इसमें कई सारे इसमें triangle पर आप click करेंगे तो एक drop down list आती है इसमें brush के प्रकार है मतलब आप कोई भी color का चुनाव कर रहे हैं उस color से आप brush से कुछ भी paint करना चाहते हैं कुछ भी भरना चाहते हैं कोई भी आपने drawing की है उसमें आपको color भरना है brush के माध्यम से तो brush के कई effect है first brush है जो आपने color लिया उसी में करेगा second आप देख पा रहे हैं calligraphic brush है जैसे हम लिखते हैं तो इसमें calligraphy brush को टेढ़ा करते हैं लोग इस तरह से हम drawing हम कर सकते हैं brush को कोई भी art हम कर सकते हैं इसमें अलग-अलग format brush के दिये हैं यहां आप देख पा रहे हैं calligraphy brush 2 दो type के brush हैं आप अलग-अलग direction में इसको आप ले सकते हैं brush को calligraphy आपका first है and calligraphy second आप देख पा रहे है direction इसका क्या है हम थोड़ा सा size इसका बड़ा कर लेते हैं brush का आपको दिख लेने लगेगा देखें यह direction इस तरह का है और अगर हम calligraphy 2 ले लेते हैं तो उसका direction change होगा इसमें आप देखें इसका direction अलग तरीके से हैं दोनों का opposite direction में है means हम brush को यहां से कई type के brush हैं इसकार हमें कोई भी airbrush format में dotted dotted में करके लिखना है या बनाना है या कोई भी drawing या color fill करना है तो हम यहां से airbrush format लेते हैं आप देख पा रहा है इसमें से बड़ा बड़ा airbrush से ऐसे dotted dotted में हम fill कर सकते हैं फिर हम brush में जाते हैं और अगला brush का format है oil brush oil brush एक अलग type का brush आप देखें इसका color किस तरह से आ रहा है यह oil brush format है सब brush के बारे में इसको आप लोग use करेंगे इसकी drawing आप करेंगे वीडियो बहुत बड़ी नहों हो इसलिए हम कोई drawing करके नहीं दिखा रहे हर एक brush के बारे में बता रहें आपको और यह brush जो हमारा चुना हुआ है यह brushes में आप जाएंगे यहाँ पर यह जो आपका brush है यह आप crayon brush है इस crayon brush को आप देख पा रहें जैसे ही cut type में बना हुआ है airbrush के ही format में थोड़ा सा है लेकिन यह इसका set अलग हादा है next हम देखेंगे यहाँ पर अगला आपका marker brush है जैसे हम marker से लिखने का काम करते हैं उस तरह से marker brush को हम use करते हैं इसको select all करके delete कर देते हैं फिर हम एक एक brush को check करते हैं marker brush ले लेंगे कोई भी color हमने यहाँ से ले लिया उसी marker brush से color को अगर हम किसी एक ही जगार पर marker को बार-बार चलाते हैं देखें वो dark हो जाता है ऐसे ही यहाँ पर आप brush का इस्तमाल कर सकते हैं यहाँ हम जाएंगे next format है यह आपका है natural pencil format में brush है मतलब पतलावला brush है round shape में जो होता है इस तरह से आप pencil format में इसको use कर सकते हैं इसके भी size को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं पैंसल का color भरा जाता है तो थोड़ा सा वो sad format लेकर के आता है उसी तरीके से आपका देख पार है अगला आप देखेंगे यहाँ पर watercolor brush है आपका watercolor आप जानते हैं बच्पन में आपने बहुत ड्राइंग किया होगा तो यहाँ से आप देखे water color format में आपको आ रहा है means एक ही color से हम brushes के माद्यम से अलग-अलग effect ला सकते हैं यह सुविधा आपके लिए है select all करके इसको हटा देते हैं I hope आपको brushes समझ में आया होगा shapes परमा जाएंगे आप देख पा रहे हैं इसमें बहुत सारे shapes हैं अगर हमें drawing नहीं हम कर पा रहे हैं ज्यादा तो हम direct shape ले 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 और उसमें हम कोई भी effect लाएं जब हम किसी भी shape को चुनते हैं तो side में outline and fill color highlight हो जाता है अगर हमें outline का color change करना है कोई भी हम solid में ले रहे हैं या जिस भी format में हम ले रहे हैं हाला कि selection होना चाहिए जैसे हमने कोई भी यहां से ले लिया अलग shape यह shape ले लिया और हमने वहाँ crayon किया था इसलिए crayon color में आ गया means जो हम color चुनेंगे उस color में हम इसको ले सकते हैं oil में ले सकते हैं water color ले सकते हैं जिस color में आप चाहेंगे ले सकते हैं और fill color अगर हमें करना है तो हम अलग-अलग type का color fill कर सकते हैं marker color है या oil color है या natural pencil color लेना चाहते हैं तो हम इसमें fill colors के माध्यम से हम इसको भर सकते हैं आप देख पा रहे हैं pencil color format में यह भरा जा रहा है जो हमने वहां से लिया है इस तरह से हम कोई भी fill style दे सकते हैं means जब हमारा shape selection होगा तभी हमारे यह दोनों active होंगे और इन दोनों का इस्तमाल हम कर सकते हैं हमने कोई भी color चुल लिया यहां पर और उस color के बाद हम यहां से fill में अलग-अलग style लेते हैं वो अलग style हम यहां पर भर सकते हैं इस तरह से I hope आपको shapes और outline color and fill color समझ में आ गया होगा आज के class में बस इतना I hope आप लोगों को चीज़े clear हुई होंगी सारे options आपको clear हुए होंगे तो वीडियो अच्छी लगी हो तो like करें, share करें और subscribe अभी तक नहीं किया है तो जरूर कर लें मिलते हैं next day next part में तब तक के लिए thank you, jahin